नमस्कार सिटी पोस्ट लाइव के इस विशेश प्रिसकस में आपका स्वागत हैं मैं हूँ स्रिकान प्रतियूस आपको मैं बता दूं कि महा कटवंदन में भी सीटों का फार्मूला बटवारे का फार्मूला तै हो गया है और सुत्रों के हवाले से जो खबर आ रही है कि 20 सी सभी सहयोगी दलों को निप्टा देना चाहती है लेकिन जैसे ही एक खबर आई कि आरजेडी खुद 20 सीटों पर लड़ना चाहती है और 20 सीटों में ही सारे सहयोगी दलों को निप्टा देना चाहती है उपिंद्र कुस्वाहा भी उसमें सामिल है तो जीतन राम माजी सबसे 20 सिटों की मांग कर चुके हैं, तो जीतन रमाजी 20 सिट की मांग कर सकते हैं, लेकिन आरजेडी ने जब 20 सिट पर लड़ने का दावा किया, तो जीतन रमाजी को मिर्ची लग गई, आप सोचीए कि महागटबंदन में भी सिटों का बतवारा बहुत असानी से नहीं होने वाला जी हां महागटवंदन में भी सीटों के बटवारे को लेकर रार मचने वाली है और सबसे बड़ी खबर में बता दूँ भीतर की खबर है थोड़ा ध्याम से सुनिएगा भीतर की खबर ये है कि सरद्यादों को और रालोस्पा को साथ लेकर कांग्रेस एक बड़ा तिकलम करने वाली है आरजडी पर दबाव बनाने के लिए यानि कांग्रेस की डिणनिती ये है कि रालोस्पा के नेता उपिंद्र कुस्वाहा को लेकर सरद्यादों को लेकर और अब तो उसके पास इनसीपी के जो सांसद थे तारीक अनवर भी आ चुके हैं तो कांग्रेस कहेगी कि प तारीक अनवर हैं तो ऐसे में हमारा हक ज्यादा बनता है यानि हमें ज्यादा सीटें चाहिए तो उपेंद्र कुस्वाहा 5-6 सीटों से कम पर तो समझोता करेंगे नहीं इसी को लेकर उन्होंने इंडिये छोड़ दिया मंत्रीपद उन्होंने छोड़ दिया सीटों के बट सीटें मिले ताकि उनकी परतिष्ठा बची रहे तो 20 सीट में कैसे कांग्रेस कैसे सरद्यादो फिर रालोसपा लड़ेगी यह सबसे बड़ा सवाल है और क्या जितन रमाजी एक सीट पर मान जाएंगे क्योंकि एक से ज्यादा सीट उनके पास देने के लिए नहीं है ज्या को निप्टाया जा सकता है लेकिन फिर सवाल उठेगा कि बीएसपी है उसे भी एक सीटो चाहिए ही और सपा भी है उसको कैसे छोड़ियेगा भाई वो तो लालू यादो के समधी की पाटी है तो उसको भी एक सीटो देना ही पड़ेगा दहेज में तो घमसान मचने वाला ह महागडबंदन में सीटों को लेकर लेकिन सबसे महतपूर्ण है कांग्रेस की रणनीती क्योंकि सरद्यादो के लालू यादो से मुलाकात के बाद जरूर उपंदर कुश्वाहा ने इंडिये को छोड़ा है महागडबंदन में जाने का एलान नहीं किया है जब तक सीट तै नहीं हो जाएगा कैसे एलान करेंगे तो अब सवाल यह उड़ता है कि कैसे महागडबंदन के नेता तेजस्वी यादो अपने इतने सहयोगी दलों को समझाएंगे अपने साथ लेकर चलेंगे यह बहुत बड़ी चुनोती है अगर तेजस्वी काम्याब हो जाते हैं सभी दलों को साथ लेकर चलने में और बिल्कुल सोहार्द पुन बाता औरण में सीटों के बटवारा करने में तो एक बड़े नेता के रूप में उभर कर सामने आएंगे आपको यह कारकरम अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ जरूर सेर करिए हमारे यूटूब चैनल क अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरत करिए आपका सहयोग समर्थन मिल रहा है पिछले दो महिने में एक लाख पंदरा हजार लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है इसके लिए बहुत बहुत आभार नमस्कार